आज के वीडियो में हम देखेंगे साथ दिन के साथ ऐसे उपाए जो आपको कर देंगे माला माल तो चलो वीडियो शुरू करते हैं गर की वो प्रमुक महिला जिसके हाथ में पूरे घर की बागडोर होती है उसे प्रति दिन सुर्यदे से पहले उटकर तांबे के कलश में शुद्ध जल भर कर घर के मुख्ये द्वार बर चुड़कना जाएं आज के दिन सफलता प्राप्त करने के लिए घर से निकलने से पहले शुजी की पूजा करके निकलना जाएं नमबर दो मंगलवार आज का दिन हनुमान जी का होता है इस दिन की शुरुवात हनुमान जी की पूजा करना चाहिए हनुमान जी को लगा हुआ पान और लाल फुल चड़ाना बेच शुप माना दाता है अगर आप पर कर्ज है तो मंगलवार के दिन कर्ज दारों को पैसा लोटना शुरू करें आप परसे कर्ज जल्दी उतर जाएगा नमबर दिन बुध्वार आज के दिन किसी को भी कोई भी सामान, माल या नगतराशी उधार ना दे पुध्वार के दिन गनेजी को दुर्वा चड़ाए और ओम एक दंताय विद्नेहे वक्रत उंडाय दिम्मली तन्नो बुध्धी प्रचोद्यात इस मंत्र का जाब करें इस दिन गाय को हराजारा खिलाना बहुत शुब होता है नमबर चार गुरुवार बगवान विष्णुजी की पुजा करें उन्हें पिले फूल अर्पित करें ओम नमो बगवति वासु देवाय मंत्र का जाब करें इस दिन पिले रंग के कप्रे भेनना बैच्शूब होता है गाय को चने की दाल खिलाए इस दिन अगर आपको धन की प्राप्ति होती है तो धन में से कुछ राशी जरूर दान करें नमबर बात शुक्रवार एज दिन लक्षमी चीगी आरतन का दिन होता है मालक्षमी को गुलाब या कमल के फूल जरूर अर्पित करें साथ ही खिर का भोग लगाए ओम, स्रीम, क्लीम, मालक्षमी, मालक्षमी एक दिन तीसर वो सवबाग्य देह में स्वाहा इस मंत्र का जाब करें नमबर छे शनिवार इस दिन मैं शनिदेव की पुजा करना चाहिए इस दिन जादा से जादा गरिबों को दान दे शनिवार के दिन शनिदेव को तेल चड़ाई लेकिन इस दिन ना तो तेल खरीदे ना ही किसी के घर से तेल उधार ली शनिवार को जूते चपल भी नहीं खरीदना चाहिए साती इस दिन लोहा खरीदना भी हशुब माना जाता है No.7, रविवार, संडे संडे के दिन सुर्य दोई से पहले उट जाए ना दोकर लाल रंके शुद्ध वस्रों को धारन करे फिर ताम्बे के कलश में से साब जल भर कर ले और जल को सुर्य देवता को अर्बित करे और लाल फुल जड़ाए साथ ही ओम गुने सुर्याहिन महा अजाब भी करे इस समय आप आदित्य शुत्रगा पाड़ भी कर सकते हैं तो फ्रेंड्स आपको ए वीडियो केसे लगा? इस कमेंट करके जरूर बताए और वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भुले धन्यवाद, थैंक्स पो ओचिंग